है ना आप लोग भी सिद्धान्त बना रियल जो है ना रियल रियल है इसलिए दिखावा नहीं कई लोग ना जिन्दगी दिखावे में जीते हैं दिखावे उसने 50 लाग का कोठी बनाई है घर बनाए हम भी बनाईंगे क्यों दिखावा कर रहे हैं तुम घास की जोपड़ी लायक हो तो घास की जोपड़ी में रहो ना खुस रहो यदि तुमारे पास हैं बनाओ दूसरों को देख के ना करो अपनी लाइफ जीओ अपने आनंद से जीओ पर किसी की नकल ना करो अब कहते हैं अज तक ईश्वर ने किसी को किसी के जैसे बनाया है बोलो यदि बन सकते तो भगवान ही ना बना देता आज आज तक किसी के finger किसी का अंगूठा किसी के अंगूठी से मिला है Fingerprints किसी के मिले है किसी की आख किसी की आख से मिली है बोलो आधार काड में आख भी लिंक होती है यह Fingerprints भी लिंक होता है आज तक आपका अंगूठा और मेरा अंगूठा मैच हुआ किसी का हो सकता है कोई एकसा हो सकता है जब कोई एकसा हो नहीं सकता वाडी से, सरीर से तो विचारों से भी कोई एकसा नहीं हो सकता ना साहब, जितने लोग हैं उतने विचार हैं इसलिए किसी के जैसे बनने की कोशिश ना कीजिएगा आप अपने जैसे बनिये जैसे आप आप बहुत अच्छे हैं आप जैसा आप ही हैं कोई दूसरा नहीं हो सकता मेरे जैसा सिर्व मैं हूँ कोई दूसरा हो नहीं सकता आपके जैसे आप हैं कोई दूसरा हो नहीं सकता इनके जैसे केवल ये हैं दूसरा कोई हो नहीं सकता लता जी जैसे केवल लता जी हैं लता जी जैसा कोई दूसरा हो नहीं सकता रफी जी जैसे रफी जी हैं रफी जैसा दूसरा कोई हो नहीं सकता भगवान राम जैसे भगवान राम है उनके जैसा कोई हो नहीं सकता हनुमान जी जैसे हनुमान है उनके जैसे कोई हो नहीं सकता मीरावाई के जैसे केवल मीरावाई उनके जैसे कोई हो नहीं सकता सिंपल है भगवान ने जिसको जैसा बनाया वो वैसा ही रहेगा इसलिए वैसे ही रहो जैसे भगवान ने बनाया है किसी और की तरह बन के क्या फाइदा हमें नहीं बनना किसी की तरह हमें अपनी तरह रहना जैसे हमें इश्वर ने डिजाइन किया है हम सावले हैं सावले रहेंगे हम गोरे हैं गोरे रहेंगे हम लंगडे हैं हम लंगडे रहेंगे हम बहरे हैं हम बहरे रहेंगे हम मूर्ख हैं हम मूर्ख रहेंगे हम विद्वान हैं हम विद्वान रहेंगे जैसा भगवान ने बनाया है वैसे ही रहोगे बस वैसे मैं खुश रहना सीख़ो बस ये आपके लिए है जैंसे बनाया विधाता ने वैसे मैं खुश रहना सीख़ो हम लोग क्या करते हैं परिसान रहते हैं अरे हमारी तो एक आँख में दिखता नहीं उनकी तो दोनों आँख में दिखता कोई बात नहीं भाई मैया, ओ मेरी माँ जगा दो मैया को नहीं पीछे बाई आप बहुत अच्छे हैं क्यों मेरी माँ आप कैसे हैं अच्छे हैं बोलो मेरी माँ क्या आप किसी की तरह हो सकती हो आप लोग भी देखते हैं उनको करे हम उनकी तरह हो जाएं उनकी तरह दिखने के लिए लोग क्रीम पाउडर पोतने लग जाते हम भी गोरे हो जाएं तुम सावली अच्छे हो तुम काली अच्छे हो तुम गोरी अच्छे हो जैसे हो बहुत अच्छे हो अपने को किसी और की तरह बनाना मतलब अपना सबसे बड़ा अपमान करना है अपना अपमान करना है आप अपने आप से संतुष्ट नहीं है इससे बड़ा आपका अपमान आप स्वयम अपना अपमान करते हैं जहां है मस्त्र क्या हूं जी सही अटल जी जैसा अटल जी ही होंगे कोई दूसरा नहीं हो सकता मोदी जैसा मोदी जी ही होंगे कोई दूसरा नहीं हो सकता और राहुल जैसा राहुल ही होगा कोई दूसरा नहीं हो सकता सब अपनी अपनी जगट भगवान ने जिसको जैसा बनाया है कोई दूसरे की तरह बन ही नहीं सकता क्यों जी सहिए आप की तरह आप अच्छे मेरे हिसाब से तो भाई अपनी तरह रहना चाहिए किसी और की तरह बनने की कोशिश हाँ, अच्छे आचरण चुन लो अच्छे आचरण चुन लो अच्छी बातें चुनलो उन अच्छी बातों पर अमल करो अच्छी रास्ते पर चलो फिर आप जैसे है न वैसे मैं ही आपका नाम होगा आपकी पहचान होगी आप सही रास्ते पर चलिए बस राजन तुमने बड़ा उत्तम प्रश्न किया है आपने बड़ा उत्तम प्रश्न किया है जीव मात्र के कल्यान के लिए प्रश्न किया है निद्रया हर्यते नक्तम व्यवाएन चवावया दिवाचार्चे हया राजन कुटुम्ब भरडेनवा निद्रया हमें अपनी नीद पर कंट्रोल करना चाहिए निद्रया हर्यते नक्तम व्यवाएन चवावया दिवाचार्चे हया राजन कुटुम्ब भरडेनवा कम से कम सोईए जीवन में आगे बढ़ना है सफल होना है तो अपनी नीद पर कंट्रोल किस पर कंट्रोल नीद पर जादा सोना अच्छा होता है या कम बोलो मेरी मा ना कम ना जादा कितने घंटी की नीद लेनी चाहिए हमें 24 घंटे में बोलो मेरी मा कम से कम 6 घंटा ये दास अनिरुद केवल 6 घंटा ही सोता है मेरे भाग्य में 7 घंटा सोना नहीं लिखा ना आठ गंड आठ गंड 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 सोच भी नहीं सकते 6 घंटा हम रात में ही सोते हैं बस दिन में सौने का कहा समय रखा है और रात में भी काम पूरा करके सोते हैं जो जिम्मेदारी विधाता ने दी है वो जिम्मेदारी पूरी करते हैं सोते हैं और सवेरे फिर जागते हैं जल्दी से, सवेरे जागकर हम पहले योग करते हैं, योग अभ्यास प्राणायाम करते हैं, फिर भगवान जी का पूजन करते हैं, संध्या करते हैं, गायत्री का जाप करते हैं, शूरिय अर्ग देते हैं, फिर हवन करते हैं, नित्य, नि घंटा रोज पढ़ते हैं एक घंटा नहीं लगभग दो घंटा रोज एक घंटा पढ़ते हैं और एक घंटा पढ़के फिर सुबह जल्दी आठ सवाठ वजे अन्यचेत्र की सेवा होती हैं अन्यचेत्र में आजाते हैं अन्यचेत्र मातना है फिर बंद्रों की सेवा फिर ग आना भूजन करना भूजन करने के बाद फिर आपसे मिलना कारे करना बीच में थोड़ा सा पढ़ना उसके बाद फिर शनान करके आपको कछा सुनाने आना कछा सुना करके साम को फिर आपसे मिलेंगे आप दूर-दूर से आते हैं मिलने के लिए इसलिए दास हर समय आपके लि तो आप लोगों से मिलेंगे मिलने के बाद 10 से 15 मुन में अपना सारा काम देखेंगे कि क्या क्या काम हुआ आज दिन पर में 15 मुन में पूरा विजिट करेंगे कि क्या क्या हुआ अब साथ वजे से आपको प्रश्णोत्री सुनाएंगे प्रश्णोत्री के बाद फिर आपसे मिलेंगे फिर मिलेंगे उसके बाद फिर विश्राम की ओर और जाती विश्राम नहीं जिन भरके जो काम होते हैं वो रात्री को निप्टाई जाते हैं कि क्या काम बचा है क्या काम कार्य बहुत है जिम्मेदारी गुविंद ने जो दे रखी है हम तो भगवान की पुतली बनकर कट पुतली बनके जो जो ठाकुर जी ने कार दिया है उनके कार्य को उनके आदेश आनुसार वैसे ही करते रहते है मेरी अपनी जिन्दगी मेरी नहीं है अब मेरी जिन्दगी पर मेरा कोई अधिकार नहीं मेरा उठना, बैठना, खाना, पीना आपके लिए मैं अपने आपको भीमार भी नहीं पढ़ने देता, आपको पता है क्यों? कभी-कभी मुझे लगता है बीमार पढ़ जाओंगा तो दो-चार दिन विश्च्राम करने को अच्छा मिलेगा पर मैं अपने आपको भीमार नहीं होने देता, क्यों? क्योंकि मुझे पता है कि आप बड़ी दूर-दूर से स्रद्धा लेकर कथा सुनने आते हैं पर मैं बीमार हो जाओंगा तो फिर आपको कथा कौन सुनाएगा? आप तो कथा सुनने आते हैं इसलिए अपने आपको आपके लिए स्वस्त रखता हूँ कि आपको कथा सुनानी है ठाकुर जी की सेवा करने है कथा के द्वारा, इसलिए कई बार मुझे भी बुखार आ जाती है, सरीर में बीमारी तो देखो फिर भी आ ही जाती है ना कई बार कई बार मैं बीमार भी हो जाता हूँ बुखार भी रहती है, पर उस बीमारी पर उस बुखार में भी मैं आपको कथा सुनाता हूँ रैश्र नहीं करता है काम जीवन में यदी आगे बढ़ना है सभल होना है तो आलस्य नाम की जो वीमारी पाल रखी है उसको निकालो और उसको वाग में स्वाहा करतो अपने जीवन में किसको मिटाना है जोर से जोर से और जोर से जिस व्यक्ति ने अपने आलस्य को समाप्त कर दिया वो दुनिया में कभी किसी के रोके रुकेगा नहीं है वो सफल होने में किसी के रोके न रुकेगा आलस्य का त्याग कर दीजे बस आपके पाउं की सबसे बड़ी जंजीर यदी कोई है तो आपका आपका आलश प्रमाद है कि मैं अपने सरीर्वों सरीर को सरीर के हिसापसे नहीं रखता है मैं अपने हिसापसे अपनी बॉडियों को रखता हूं शरीर पर मन पर कंट्रोल यही तो इंसान अरे कुट्टा मन पर कंट्रोल नहीं कर सकता मैं बिल्ली से नहीं कह सकता है बिल्ली तू कंट्रोल कर मन पर शरीर पर ए चिडिया तू मन पर कंट्रोल कर ए हाथी तू मन पर कंट्रोल कर नहीं उनसे नहीं कह सकता ना वो कर सकते एक इंसान ही है जो मन को कंट्रोल करने के लिए मन को संयमी बनाने के लिए पैदा होता है और जीते जी मन पे कंट्रोल ना कर पाए, अपनी वाडी पर अपनी इंद्रियों पर अपनी विचारों पर अपनी वानी पर कंट्रोल ना कर पाए, तो इंसान किस बात के हो साहब, फिर तो जानवर हो, जिस आदमी के अंदर कोई कंट्रोल ही नहीं, तो आदमी किस बात के हो, दिखने वाले हो आदमी हो नहीं इतना भी धील ना दो महापुरुस ने कहा है सितार के तारों को इतना धीला ना छोड़ो कि वो बजय ही ना और इतना भी ना कसो कि तूट जाएं इतना कसो जिससे उससे मधुर मधुर सुर निकलता रहे यह जीवन है सितार की तरह मन को इतना भी धीला ना छोड़ दो कि मन रावण ने अपने मन को धीला छोड़ दिया तुसके मन ने उससे पराई नारी का हरण करवा लिया की नहीं रावड ने हर्ण नहीं किया सीता मा का रावड के मन ने हर्ण करवाया है सहमाच है आप इस बात से कि नहीं बोलो हाँ या ना रावड के मन ने रावड से सीता मा का क्या कराया हर्ण कराया रावड ने अपने मन को जरूर से जादा धीला छोड़ दिया बोलो हाँ आप लोग भी जरूरत से ज़ादा मन धीला छोड़ देंगे अपना तो तुमारा मन भी किसी इस्त्री में किसी पुरुस में ही जाएगा थोड़ा कसके रखो अपने मन को मन वहाँ जाए जहां आप उसे ले जाना चाहते हैं मन वहाँ ना जाए जहां आप चाहते ही नहीं है जाना यहीं कंट्रोलिंग इसलिए आपको भगवान ने मनुस बनाया है वरना गधाना बना देता बड़े भाग्य मानो सुतन पावा सुर्दुरलब सदगरंधनिगावा क्यों बनाया वही आपको मनुस को तविल्ली बना देता इसलिए मनुस बने हो तो मनुस बने हो तो उसका लाव लो लाव लो नित्रया हरियते नक्तम व्यवाये नचवावया कम खाओ कम सो जादा जागो जो जागत है वो पावत है जो सोबत है वो उठ जाग मुसाफिर भोर भई अवरेन कहा तू क्या सोना जरूरत से जागा उठो भगवान का चिंतन करो भगवान का ध्यान लगाओ अपने मन को कंट्रोल करो साधो अपने मन का परिक्षण करो कितना हमारा मन अभी हमारे वसमें हुआ कितना है अपने मन धाग अवर हो। धगवाभ भी हमारे वसमेलना अवर रपीन का यra अईपना का लेख formally हए है।